क्या आप बिना ब्लू टिक लगे WhatsApp मैसेज पढ़ना चाहते हैं? क्या आप बिना लास्ट सीन को चेंज हुए WhatsApp मैसेज पढ़ना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp की एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप WhatsApp पर सभी लोगों के मैसेज पढ़ लेंगे, लेकिन मैसेज पर ब्लू टिक नहीं लगेगा, सिर्फ ग्रे टिक लगेगा और लास्ट सीन भी अपडेट नहीं होगा। इस तरह से आप ऑफलाइन रहकर किसी के साथ चैट भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये वाली एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। इसका डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसका नाम क्या है मैं वीडियो के एंड में बता दूंगा। ऐप को डिस्क्रिप्शन से ही डाउनलोड करना, क्योंकि प्ले स्टोर पर कई सारी फेक एप्लीकेशन आपको मिलेगी। तो जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर से नेक्स्ट करना है, फिर से नेक्स्ट करना है और यहाँ पर आपको दो परमिशन इस एप्लीकेशन को दे देना है। तो हम फटाफट से परमिशन को अलाउ कर देते हैं। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन को देख लेना है और आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद दूसरी जो सेटिंग है इसे भी यहाँ से ऑन करना है और एप्लीकेशन को परमिशन अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद ये एप्लीकेशन में हमारा काम हो चुका है। अब आपको नीचे में यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आप किस तरह से बिना ब्लू टिक लगे मैसेज को पढ़ सकते हैं और बिना लास्ट सीन को चेंज किए WhatsApp मैसेज पढ़ सकते हैं, वो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। दो मोबाइल है मेरे पास, मैं आपको लाइव यहाँ पर प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं मैसेज करता हूँ ये वाले मोबाइल पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज मैंने सेंड कर दिया है। ठीक है, एक और मैसेज हम यहाँ पर कर देते हैं, थोड़ा सा बड़ा ये मैसेज मैंने कर दिया है। ठीक है, अब यहाँ पर मुझे मैसेज आ चुके हैं, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे एक बबल चैट यहाँ पर दिखाई दे रही है। इस बंदे की प्रोफाइल है उसके ऊपर। तो हमें क्या करना है, इसके मैसेज को पढ़ने के लिए WhatsApp को ओपन नहीं करना है। अगर हम WhatsApp को ओपन करेंगे तो इसके मैसेज पर ब्लू टिक लग जाएगा। हमें तो मैसेज पढ़ना है बिना ब्लू टिक लगे, तो हमें यहाँ पर इस बबल पर एक बार इस तरह से क्लिक करना है तो इस बंदे की चैट ओपन हो जाएगी। जो भी मैसेज उसने हमें सेंड किया है उसके यहाँ पर हम सारे मैसेज पढ़ सकते हैं। वो जितने भी मैसेज करेगा सारे मैसेज यहाँ पर आते जाएंगे, हम सभी मैसेज को पढ़ लेंगे। लेकिन आप यहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज पर ब्लू टिक नहीं लग रहा है और ना ही हमारा लास्ट सीन अपडेट हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइम क्या दिखा रहा है, तीन बजकर सैंतालीस मिनट, जबकि टाइम हो रहा है चार बजकर सत्रह मिनट। तो इस तरह से आप बिना ब्लू टिक लगे किसी की भी मैसेज पढ़ सकते हैं, बिना लास्ट सीन को चेंज किए किसी की भी मैसेज पढ़ सकते हैं। अब मान लीजिए आपको कोई तीसरा बंदा मैसेज करता है, यहाँ पर मैं तीसरे मोबाइल से अपने मैसेज करता हूं, तो यहाँ पर आपको उस बंदे की प्रोफाइल दिखाई देगी। इस पर आप क्लिक करेंगे तो जिन जिन लोगों ने आपको मैसेज किया हुआ है उन सभी की प्रोफाइल आपको यहाँ पर आप दिखाई देगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं चैट को। आप जिसकी भी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे उसकी चैट ओपन हो जाएगी, आप उनके सभी मैसेज पढ़ लेंगे, लेकिन मैसेज पर ब्लू टिक नहीं लगेगा, ना ही आपका लास्ट सीन अपडेट होगा।
अब अगर यहाँ से आप मैसेज का रिप्लाई कर देते हैं तो दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर आप देख लीजिए मैसेज पर ब्लू टिक लग जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आप इस तरह से चैट कर सकते हैं बिना ऑनलाइन आए, क्योंकि आपका लास्ट सीन जो है वो अपडेट नहीं होगा। अगर आपको इस बबल चैट को यहाँ से डिलीट करना है तो आप इस तरह से इसे नीचे लेकर आएंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। अगर आपको चैट हिस्ट्री चेक करना है तो आप एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, यहाँ पर चैट हिस्ट्री में आएंगे तो यहाँ पर आपको किस किस ने क्या क्या मैसेज किए हुए हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप उनके नाम और प्रोफाइल के साथ यहाँ पर चैट हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ से हम बैक आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से चैट हिस्ट्री आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन के अंदर कुछ सेटिंग भी कर सकते हैं आप। अगर ऐड शो होती है तो ऐड को यहाँ से कट कर देना है। सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ पर आप बहुत सारी सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर नाइट मोड को ऑन कर सकते हैं, बबल की साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं, बहुत सारी सेटिंग यहाँ पर दी गई है। इस तरह से आप बिना ब्लू टिक लगे किसी की भी WhatsApp मैसेज पढ़ सकते हैं और बिना लास्ट सीन को चेंज किए किसी की भी मैसेज पढ़ सकते हैं। इस ऐप की मदद से आप ऑफलाइन रहकर चैट भी कर सकते हैं। अगर आप अपने WhatsApp पर सिंगल टिक सेटिंग को ऑन करना चाहते हैं तो आप ये वाला वीडियो देखिए। अगर आप चाहते हैं लास्ट सीन जिसे चाहो उसी को दिखाई दे तो आप ये वाला वीडियो देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो।